इस वीडियो में हम एक एग्जाम्पल देखने वाले हैं जो कि डिस्टेंस velocity टाइम से रिलेटेड है। तो आइए एक सवाल पढ़ लेते हैं हम लोग। If Mary travels for one minute at five metre per second to the south, how much will she be displaced? अगर मेरी पाँच मीटर प्रति सेकेंड की रफ्तार से साउथ डायरेक्शन में जाती है और कितनी देर के लिए जाती है, एक मिनट के लिए जाती है, तो वो कितना डिस्प्लेस हो चुकी होगी। अब देखिए यहाँ पे हमें दिया हुआ है मीटर पर सेकेंड, तो ये speed है या velocity. अब यहाँ पे ये जो क्वांटिटी है इसके पास एक मैग्नीट्यूड है और साथ के साथ एक डायरेक्शन है, तो ये स्केलर तो हो नहीं सकता, ये है वेक्टर। और वेक्टर क्या होता है, velocity या speed, वेक्टर velocity होती है। तो ये जो क्वांटिटी दी हुई है ये है velocity. तो आइए देख लेते हैं हमें क्या पता है। Velocity is equal to displacement by time. अब velocity और डिस्प्लेसमेंट दोनों ही वेक्टर क्वांटिटीज हैं और दोनों के ऊपर ये एरो बना हुआ है, ये यही दिखाता है कि ये दोनों वेक्टर हैं। और नीचे में हमने टी लिखा हुआ है। कभी-कभी आपको यहाँ टी के जगह पर डेल्टा टी भी मिल सकता है। डेल्टा टी मतलब अंतराल, मतलब कि अगर मेरी ने बारह बज के एक मिनट पे अपनी जर्नी चालू की तो हमसे बारह बज के दो मिनट पे पूछा जा रहा है कि कितना डिस्प्लेस हो चुकी होगी वो। तो अंतराल कितनी देर का हुआ, एक मिनट का। तो इसे हम टी या डेल्टा टी दोनों से दिखा सकते हैं, इसलिए हम बस टी लिख रहे हैं। तो अब हमें टी तो पता है और हमें वी पता है, निकालना है एस। तो हम क्या करेंगे कि दोनों साइड हम टी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये टी से मल्टीप्लाई करते हैं, टी और टी, ताकि यहाँ टी टी कट गया और डिस्प्लेसमेंट अलग से आ गया। तो अब इसे हम फ्लिप कर लेंगे ताकि डिस्प्लेसमेंट को हम इधर लिख लें। तो आ गया हमारा displacement is equal to velocity into time, into time. तो आइए इसे सॉल्व कर लेते हैं। अब हमें दिया हुआ है कि velocity है 5 metre per second south direction में, 5 metre per second south direction में, और इसे हमें मल्टीप्लाई करना है टाइम के साथ, और टाइम दिया हुआ है एक मिनट का, 1 मिनट। अब देखिए अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो मुझे आना चाहिए एक ऐसा नंबर जिसकी यूनिट हो मीटर और साथ के साथ एक डायरेक्शन भी हो उसके पास, क्योंकि यहाँ पे है लेफ्ट साइड में डिस्प्लेसमेंट और डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसे सॉल्व करने बैठूं तो यहाँ सेकंड और मिनट दिया हुआ है, सेकंड और मिनट तो कटने वाले हैं नहीं, तो सेकंड और मिनट दोनों ही बच जाएंगे आखिरी में। लेकिन ये तो डिस्प्लेसमेंट की कोई यूनिट हुई नहीं, तो इसे क्या करते हैं हम, इसे हम कन्वर्ट कर लेते हैं। मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करते हैं या तो सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करते हैं, ताकि ये टाइम की जो यूनिट है वो कट जाए। तो मुझे पता है कि मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करना तो सबसे आसान चीज़ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऊपर में लिखा हुआ है एक मिनट, तो इसलिए हम डिनोमिनेटर में लिख लेंगे एक मिनट और एक मिनट में होते हैं साठ सेकेंड, साठ सेकेंड। तो एक मिनट से एक मिनट कट गया, फिर यहाँ सेकेंड से सेकेंड कट जाएगा। अब ये जो सेकेंड दिया हुआ है ये, ये एस ई सी और एस में कोई अंतर है नहीं, ठीक है। तो आइए यहाँ सेकंड से सेकंड काट देते हैं और हमारे पास बचा S displacement is equal to five into sixty metre south direction में। मिनट से मिनट कट चुका है, सेकंड से सेकंड कट चुका है, सिर्फ और सिर्फ आपका मीटर बच रहा है। तो ये आ जाएगा six five thirty three hundred metre south direction में। अब यहाँ देखिए डिस्प्लेसमेंट का एक मैग्नीट्यूड है जिसकी यूनिट सिर्फ और सिर्फ मीटर है और इसके पास एक डायरेक्शन भी है क्योंकि डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है।